क्योंकि हम परिवारों से बहुत कुछ सीखते हैं, मैं आपको एक पते की बात बोल दूँ, बहुत अच्छी बात है जिससे हमारी आने वाली नसलों को भी कुछ सीखने को मिल सकता है, जब हमारे देश में सरकस में जानवरों की खेल पर पबंदी लग गई कि आप तॉर्चर क खाते थे, तो उनका खर्च हो रहा था, इंकम नहीं थी, तो सरकस बाला ने सोचा, अब इनका क्या करेंगे, उन्होंने 10 के 10 शेरों को एक ट्रक में बिठा कर बंगाल के जंगलों में छोड़ दिया, 15 दिन के बाद पता चला, उन 10 शेरों में से 7 शेरों को जंगली कुछे क्योंकि वो शेर बना बनाया मीट खाने के आदी हो गए थे वो अपना टैलेंट भूल गए दूसरी तरस कुत्ते भूखे मरते शिकारी बन गए कि भूख से भी तो मरेंगे चलो कठे हो के शेर को मार लेते हैं इसलिए जो माँबाप अपने बच्चों के लिए जादा बड़े बैंक बैलेंस जादा बड़ी प्रॉप्टी जादा बड़ी फसिल्टी छोड़के जाते हैं असल में वो अपने बच्चों को सरकस के शेर बना जाते हैं हम आज फैसला कर ले इस शो के जरिये कि भले दो दिन भूखे रह लेंगे लेकिन अपना शिकार खुद मार के खाएंगे क्योंकि हम लोग नीचे से आएं हर हर फील्ड में दो किसम के लोग होते हैं ग्रास रूटर्स और पैराशूटर्स फरक सिर्फ इतना है ग्रास रूटर्स सिर्फ ऊपर को जा सकते हैं और पैराशूटर्स सिर्फ नीचे को आ सकते हैं दुनिया की कोई पैराशूट्स ऊपर नहीं लेकि जाती है आदमी को